Hello boys and girls, ladies and gentleman, मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं technology island. और अगर आपको याद होगा तो अभी मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि अगर आपको पी एस फोर लेना है या कोई कंसोल लेना है तो नया नहीं लीजिए, उसकी जगह उसको सेकंड हैंड लीजिए। जैसे पी एस फोर है या पी एस फोर प्रो है, उसको सेकंड हैंड लीजिए जो कि आपको बिल्कुल आधे प्राइस में मिलेगा। तो वहाँ पर कई लोगों ने बोला कि हाँ ठीक है, हम सेकंड हैंड लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अगली जो वीडियो सोची थी वो ये थी कि मैं आपको बता सकूँ कि, कि ऐसे कौन से गेम्स हैं जो कि मुझे आज तक पी एस फोर में पसंद आए। मतलब काफ़ी ज़्यादा लंबी साइकिल हो चुकी है, लमसम लमसम 2014 से लेके अगर आप अभी 2022 तक आएंगे तो काफ़ी लंबी साइकिल हो चुकी है और कई सारे गेम्स आ चुके हैं पी एस फोर के अंदर। और इस वीडियो के अंदर मैं वही बताने वाला हूँ कि मेरे टॉप टेन गेम्स कौन से हैं जो कि आपको ज़रूर से खेलने चाहिए। ये मेरी अपनी पर्सनल, मैंने अपनी एक लिस्ट बना रखी है। यहाँ पर मैंने टॉप टेन की लिस्ट बना रखी है। काफ़ी ज़्यादा मुश्किल थी क्योंकि कभी मैं किसी गेम को ऊपर लेके जा रहा था, मतलब ऊपर लेके जा रहा था, कभी नीचे लेके जा रहा था, लेकिन फाइनली मैंने सॉर्ट आउट कर लिया कि कौन सा गेम किस नंबर पर होगा। तो यहाँ पे टॉप टेन, और यहाँ पर मैं उस तरीके से रैंक भी कर रहा हूँ कि भाई जो सबसे कम नीचे बोल रहा हूँ वो मुझे थोड़ा कम पसंद आया, जो सबसे टॉप पर है वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया। तो ये वो कुछ गेम्स हैं। तो यहाँ पर हम उसके बारे में बात करते हैं क्योंकि ये गेम्स तो मेरे ऑल टाइम फेवरेट हैं और शायद ये मैं कभी भी खेलने बैठूंगा तो मैं कभी बोर नहीं होऊंगा और मैं आपको भी बोलूँगा कि ये गेम्स आपकी लाइब्रेरी में ज़रूर होने चाहिए। और अगर आपने नया पी एस फोर लिया है तो आपको ये गेम ज़रूर खेलने चाहिए। और अगर आपके पास नया पी एस फाइव है और आज तक आपने कोई पी एस फोर का गेम नहीं खेला था तब भी आपके पास ये गेम्स तो ज़रूर होने चाहिए। तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों दसवें नंबर पर जो हमारा गेम आता है वो आता है Horizon Zero Dawn, और ये अराउंड दो हज़ार सत्रह का गेम है, बिल्कुल लास्ट में आया था शायद, I think अगर मैं याद हूँ तो दिसंबर में आया था और मैंने बिल्कुल नया गेम खेला था। और जब मैंने ये गेम खेला था उस टाइम में मैं देखता ही देखता रह गया था क्योंकि इसके ग्राफिक्स बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन थे। हर एक चीज़ इतनी ज़्यादा बेहतरीन थी कि सिर्फ इतनी आई प्लीजिंग थी मैं आपको बता नहीं सकता। एक एक चीज़ देखने में मज़ा आ रहा था, मतलब खेलने से ज़्यादा तो देखने में मज़ा आ रहा था कि कितने अच्छे ग्राफिक्स। आधा एक घंटा तो ये सोचने में निकल गया कि यार ग्राफिक्स कितने अच्छे हैं। मतलब हर एक चीज़, हर एक चीज़ जब वो पैदा होती है, जब आप उसकी मतलब उसका बिल्कुल क्लोजअप शॉट आता है तो आपको ऐसा लगता है कि यार ये जो पी एस फोर है उसमें कितने अच्छे ग्राफिक्स जनरेट हो सकते हैं। मतलब इतने अच्छे ग्राफिक्स वो भी पी एस फोर जैसी मशीन में जो कि आपने दो हज़ार चौदह में लिया और दो हज़ार सत्रह की एंड में इतने अच्छे ग्राफिक्स आपको देखने को मिल रहे हो, तो आपका मतलब एक सुकून वाली फीलिंग आती है कि हाँ यार मैंने गलती नहीं करी थी, अभी तक इसमें इतने अच्छे ग्राफिक्स का गेम देखने को मिल रहा है। ग्राफिक्स तो इसके बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, स्टोरी लाइन बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन, मतलब सीरियसली बहुत ज़्यादा बेहतरीन स्टोरी लाइन है। मैं कहीं भी बोर नहीं हुआ था। बस इसमें मैंने गेम में एक गलती करी थी कि ना नई नई एबिलिटीज़ मैंने नहीं देखी थी, मतलब उसको एक्सप्लोर नहीं करा था, तो उसकी वजह से क्या हुआ था, इसमें एक मिशन आता है जिसमें एक आपको बुल से सामना करना पड़ता है, मुझे जहाँ तक याद है। और भाई मेरी एबिलिटीज़ इतनी नहीं थी, मैं सिर्फ स्टोरी लाइन की तरफ बढ़ रहा था क्योंकि मुझे स्टोरी लाइन इतनी पसंद आ रही थी कि मैं इधर उधर एक्सप्लोर कुछ भी नहीं कर रहा था, मैं सीधा बस स्टोरी लाइन पार कर रहा था। लेकिन उसके चक्कर में क्या हुआ, मैंने अपनी एबिलिटीज़ को अपग्रेड ही नहीं करा, <laughs> जिसकी वजह से उस बुल को हराने में मुझे पूरे के पूरे तीन दिन लग गए और हराया नहीं जा रहा था। लेकिन आखिर में हमने हरा दिया उसको। लेकिन मेरी जैसी गलती मत करना, अपनी एबिलिटीज़ पे भी ध्यान देना, एक्सप्लोर करना आसपास में और अपने नई नई जितनी भी एबिलिटीज़ हैं उसको बनाना, तभी आपको आसानी होगी। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, सब कुछ बहुत अच्छा था, मतलब एंडिंग भी बहुत अच्छी, पूरी स्टोरी लाइन भी बहुत अच्छी, सब कुछ बहुत अच्छा। बस एक चीज़ मुझे इस गेम में अच्छी नहीं लगी थी, वो ये था कि इसकी जो बॉस फाइट थी वो इतनी मतलब थी तो बहुत मुश्किल, मतलब सीरियसली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल थी बॉस फाइट, अगर मुझे याद है। इस वजह से भी थी कि मैंने एबिलिटीज़ इतनी <laughs> ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करी थी और उसको ज़्यादा अपग्रेड भी नहीं करा था। बॉस फाइट मतलब मुश्किल तो थी लेकिन मज़ा नहीं आ रहा था बॉस फाइट में, पता नहीं क्यों। मतलब पूरा गेम बहुत अच्छा था, हर एक चीज़, मतलब आप एक छोटे से जानवर से भी लड़ रहे हो ना तो बहुत मज़ा आता है, लेकिन बॉस से लड़ने में ना उतना मज़ा नहीं आया मतलब। तो यहाँ पर मुझे ये दिक्कत लगी बस। उसके अलावा बहुत ज़्यादा अच्छा गेम है, मतलब इंगेज करके रखता है, तो ज़रूर खेलना चाहिए आपको। अगला जो गेम है वो तो शायद मेरे बोले बिना ही आप खरीद लें, मतलब बोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मतलब पी एस फोर लोगे या पी एस फाइव लोगे, वो गेम तो आप ख़रीद के साथ में लाओगे ही। लेकिन फिर भी मैंने लिस्ट में डाल दिया। और आप बोलोगे कि भाई ये इतना नीचे क्यों है, क्योंकि इसको काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है। और वो है हमारा प्यारा जी टी ए फाइव, जो कि मैं भी लमसम पाँच छः बार एंड कर चुका हूँ, बहुत ज़्यादा खेला है, मतलब इतना ज़्यादा खेला है कि अब खेलने का इतना मन नहीं करता है। अब मैंने इसको नवे नंबर पे क्यों रखा है, कई लोग कहेंगे कि भाई इतना नीचे क्यों, इतना तो अच्छा गेम है। तो भाई ये मैंने इस वजह से रखा है क्योंकि इस गेम की ग्राफिक आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी हैं, क्योंकि दो हज़ार तेरह के हिसाब से आप देखेंगे तो इसकी ग्राफिक काफ़ी ज़्यादा कम है। दूसरी चीज़ कि इसकी जितने भी चीज़ें हैं, जितना भी गेम प्ले आज के हिसाब से स्टैंडर्डाइज नहीं है वो, ठीक है, तो थोड़ा कम लगता है कि अगर आप आजकल का कोई गेम खेलोगे और उसको इसके साथ कंपेयर करोगे तो वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा आपको। अगर मैं इसकी स्टोरी लाइन की बात करूँ तो वो भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन एक चीज़ जो मुझे इसमें अच्छी लगी कि इसके अंदर तीन तीन करेक्टर्स हैं और किसी भी एक करेक्टर के साथ मैं घुल मिल नहीं पाता हूँ। मेरे लिए बहुत ज़रूरी चीज़ होती है कि मैं करेक्टर के साथ कनेक्ट हो सकूँ। और जी टी ए फाइव अगर मैंने पहली बार खेला हो या वो छठी बार खेला हो, हर बार मैं किसी भी एक करेक्टर से कनेक्ट ही नहीं हो पाया हूँ, क्योंकि एक से कनेक्ट हो फिर आपको स्विच होकर दूसरे में जाना पड़ता है, फिर तीसरे में जाना पड़ता है, तो वो जो बार बार स्विच होना पड़ता है ना करेक्टर से, तो आप करेक्टर से कनेक्ट नहीं कर पाते हो। फ्रैंकलिन से मैं थोड़ा बहुत हुआ था, लेकिन ट्रेवर और माइकल से तो मैं बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं हो पाया था। तो बस इस वजह से मैंने इसको नंबर नौ पे रखा है। अगर मैं उन करेक्टर से, जैसे सीजे था हमारा, उससे हम कनेक्ट हो जाते थे, या आपका आपका निको बेलिक था, उससे मैं बहुत ज़्यादा कनेक्ट हुआ था, तो वो बहुत अच्छी स्टोरी लाइन लगी थी। लेकिन यहाँ पर आप किसी से एक से कनेक्ट नहीं हो पाते हो। जैसे आप फ्रैंकलिन के साथ खेलते हो तो आपका माइंडसेट चेंज हो जाता है, जैसे आप ट्रेवर के साथ खेलते हो तो आप एकदम से हाइपर हो जाते हो उसी गेम में, और माइकल के साथ खेलते हो तो थोड़ा एलिगेंट वाली फील आती है। ये मेरे साथ हुआ है कि बार बार कैरेक्टर चेंज करो तो आपकी पर्सनैलिटी भी चेंज होती है उस गेम के अंदर। तो ये चीज़ मुझे बस इस गेम की अच्छी थी, लेकिन वो कनेक्ट नहीं कर पाई, तो इस वजह से मैंने इसे नवे नंबर पर रखा है। लेकिन ज़रूर खेलना चाहिए, मतलब ये तो होना चाहिए, ये तो गेम कभी भी इंसान बेचे ही नहीं, ये हर इंसान के पास होना ही चाहिए गेम, क्योंकि कभी भी बोर होगा वो डायरेक्टली जी टी ए फाइव खेल सकता है। और शायद जी टी ए सिक्स का अनाउंसमेंट तो हो चुका है, लेकिन देखते हैं कि वो कब तक आता है। अगला जो गेम है आठवें नंबर पे, वो है हमारा सबका प्यारा Spider-Man. और मैंने बहुत सारे Spider-Man के गेम खेले, मतलब अपनी लाइफ में बहुत, मतलब हर गेम मैंने खेला है Spider-Man का, लेकिन एक आधी गेम होगा जो मुझे अच्छा लगा होगा आज तक Spider-Man का, सारे गेम मैंने खेले उसको बंद करके रख दिया, मतलब एक घंटा खेला मज़ा नहीं आया, बेकार। लेकिन ये गेम ऐसा था जिसको मैं खेलता रहा खेलता रहा खेलता रहा, मतलब मज़ा आ रहा था। इसका वेब स्विंग बहुत अच्छा था, इसके जितने भी मतलब आपको ऐसा लग रहा था कि हाँ इस गेम में कोई कमी नहीं है। और साथ में जो चार चाँद लगाए ना वो इसके विलन्स ने लगाए भाई। जब भी आप फाइट करते हो ना, जैसे मैंने आपको बताया Horizon Zero Dawn में आपकी बॉस फाइट उतनी ज़्यादा मज़ेदार नहीं होती, लेकिन इसमें एक एक फाइट, वो बॉस फाइट हो या आपके किसी भी विलन से फाइट हो, वो काफ़ी ज़्यादा इंगेजिंग है, मज़ा आता है। और एक एक मूव और इसके अंदर जो एक एक एंगल शूट हुआ है ना, जब जब वो बचता है इधर से भागता है, मतलब इतना ज़्यादा बढ़िया लगता है ना, तो बिल्कुल एक फील आता है कि हाँ आप मूवी वाला Spider-Man ही देख रहे हो, तो बढ़िया लगता है, मतलब हर एक चीज़ इंगेजिंग लगती है। बस मुझे इसमें एक कमी लगी कि ये ज़्यादा लंबा नहीं था, मैंने मुश्किल से तीन दिन के अंदर इसको फिनिश कर दिया था और मुझे लगा बस इतना ही फिनिश हो गया, मतलब वो चीज़ अच्छी नहीं लगी थी। यहाँ पे मैं माइल्स मोराल्स को यहाँ पे नहीं ला रहा हूँ, मैं ओरिजिनल Spider-Man की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और जो अगला Spider-Man आने वाला है तो उसका भी इंतज़ार है, तो वो भी ज़रूर खेलेंगे। लेकिन ये Spider-Man का गेम मुझे बहुत ही बेहतरीन लगा और ख़ास तौर से इतने सारे विलन्स थे और मैं बचपन से Spider-Man को देखता हुआ आ रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं वो मतलब हुआ कि यार इतने सारे विलन, मज़ा आएगा। और वो मज़ा आया भी बिल्कुल कि आप हर एक विलन से लड़ लो और एक बार में दो दो विलन से लड़ लो, तो मज़ा आया बहुत ज़्यादा। तो ये गेम भी आपके पास ज़रूर होना चाहिए। अगला जो गेम है वो है अनचार्टेड सीरीज़ का Uncharted 4, और ये one of the best game है। मैं सिर्फ इसको रिकमेंड नहीं करूँगा, मैं रिकमेंड करूँगा पूरी सीरीज़ को, 1 2 3 4 आप सारे गेम्स खेल सकते हैं। लेकिन Uncharted 4 एक ऐसा गेम है जो कि मुझे सबसे बेहतरीन लगा। वैसे ये और अनचार्टेड 2 मुझे सबसे बेहतरीन लगा, लेकिन ग्राफिक्स के मामले में और जो एक एक चीज़ इन्होंने अपग्रेड करी थी, मतलब पहले से जो इन्होंने सुधार करा था अनचार्टेड में, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी थी और मुझे बहुत मज़ा आया, मतलब सीरियसली बहुत ज़्यादा मज़ा आया। मुझे अगर ध्यान है तो शायद 1 2 3 के अंदर आपको कार चलाने को नहीं मिलती है, Uncharted 4 में आपको कार चलाने को मिलती है, तो वो एक नया एक्सपीरियंस ऐड होता है उसके अंदर, तो वो भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। और साथ ही साथ में जो इसके ग्राफिक्स हैं, ये 2016 में आया था, तो उस हिसाब से इसके ग्राफिक्स मुझे बहुत अच्छे लगे थे और जब खेला था तो बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। और नेथन ड्रेक तो भाई सबको पसंद आता है, तो आपको ज़रूर खेलना चाहिए, वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। और इसके साथ अगर लॉस्ट लेगेसी खेलने तो वो भी अच्छा है, लेकिन इतना लंबा गेम नहीं है वो। इसके बाद जो अगला गेम आता है वो है आपका the ghost of Tsushima. ये गेम मैंने पहली बार खेला, मुझे इससे ज़्यादा कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं थी, लेकिन इसने मुझे बिल्कुल ही गलत साबित करा, क्योंकि मैंने इसके ना रिव्यूज़ देखे थे ना कुछ देखे थे। जब मैंने इसको खेला तो भाई ये बहुत ही बेहतरीन गेम निकला। और मैंने पहली बार कोई समुराई का गेम खेला तो मुझे कोई अंदाज़ा नहीं था ये गेम कैसा निकलेगा। बस मैंने बस ले लिया, मतलब एक मतलब हवा हवा में मैंने ले लिया कि भाई आया है तो चलो खेल के देख लेते हैं, कोई नया गेम आया है, पहला पार्ट है तो लाओ खेल के देख लेते हैं। लेकिन भाई जब मैंने इसको खेला ना, बहुत ही कमाल का गेम था। मतलब सबसे पहली बात तो इसके जो ग्राफिक्स थे वो बहुत ही कमाल के थे, थे क्या मतलब हैं बहुत ही कमाल के। आप इसके ग्राफिक्स को ही देखते रहते हो, आप हर एक जगह को देखते रहते हो, बहुत ही अच्छी। इसके जो हॉर्स राइडिंग मैकेनिज्म है वो भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, मतलब आपको मज़ा आता है। तो और आपको पहली बार थोड़ी समुराई वाली फीलिंग आती है तो समझ में आता है, तो आपको बड़ा अच्छा लगता है, एक न्यू एक्सपीरियंस होता है। बस यहाँ पर मैं इसको इतना नीचे रखा, मतलब मैं ऊपर रखता इसको ऑफकोर्स, क्योंकि इसका गेम प्ले बहुत अच्छा है, इसकी स्टोरी लाइन बहुत अच्छी है, सब कुछ बहुत अच्छा है। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मैं इसके जो प्रोटैगनिस्ट है ना उसके साथ कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ ज़्यादा। वहाँ पर मुझे बस ज़रा सी ये चीज़ लगी कि जो स्टोरी लाइन चल रही है मुझे मज़ा आ रहा है, मैं जानना चाहता हूँ कि आगे क्या हो रहा है, लेकिन वो मैं ऐसा नहीं समझ पा रहा हूँ कि ये मैं हूँ, ये जो प्रोटैगनिस्ट है वो मैं हूँ और वो मैं ही खेल रहा हूँ। वो चीज़ मैं इतनी कनेक्ट नहीं कर पाया इस गेम के साथ, बस वहाँ पर मुझे दिक्कत लगी। और पूरा गेम बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है और मैं आपसे भी बोलूँगा कि ये गेम ज़रूर से खेलें, बहुत ही बेहतरीन गेम है और आपके पास होना ही चाहिए गेम। बस एक ही शिकायत है कि मैं इसकी जो करेक्टर है उसे कनेक्ट नहीं कर पाया, अदरवाइज़ अगर मैं कनेक्ट कर पाता तो शायद ये मेरे टॉप थ्री में भी जा सकता था गेम। ये इतना कमाल का गेम है, लेकिन आप अगर कनेक्ट कर पाएँ तो शायद आपको ये मुझसे भी ज़्यादा बेहतरीन गेम लग जाए। और लगे क्या, ये बहुत ही अच्छा गेम है। इसके बाद जो अगला गेम आता है जो हमारे टॉप फाइव में आता है जो वो है आपका Metal Gear Solid five the Phantom Pain. और इसकी मैं भाई मैं कुछ बोल ही नहीं सकता इसके बारे में, क्योंकि ये इतना बेहतरीन गेम है। ये मैंने बहुत बाद में खेला था, दो साल पहले ही मैंने ये गेम खेला था, वो भी किसी की रिकमेंडेशन से, क्योंकि उसने बोला था भाई खेल के देख, और मैंने खेला और मतलब क्या ही बोलूँ इस गेम के मामले में। सिंपल से अगर एक वर्ड में बोलूँ तो ये मास्टरपीस गेम है। हर एक चीज़, मतलब कोनामी ने इतना बेहतरीन काम करा है इस गेम पे कि मैं बता नहीं सकता। आप पहली मतलब जैसे गेम शुरू होता है आप इन्वॉल्व हो जाते हो गेम में और आप देखना शुरू कर देते हो। मैंने पहला कोई भी मेटल गियर सॉलिड का कोई इतना कोई ख़ास पार्ट नहीं खेला था, थोड़ा बहुत खेल रखा था, लेकिन जब मैंने ये खेला ना तो मुझे किसी चीज़ से मतलब नहीं था, इतना बेहतरीन था और इतना इंगेजिंग इसकी स्टोरी लाइन थी और मतलब हर एक चीज़ इतनी बढ़िया थी। इस गेम के मैकेनिज्म भी इतने बेहतरीन थे, और जबकि ये काफ़ी ज़्यादा पुराना गेम हो चुका था, मैंने बहुत लेट खेला, इतना बेहतरीन गेम था कि हर एक चीज़ अच्छी लग रही थी और दिल चाह रहा था बस खेलो खेलो। और अच्छी बात है कि लंबा गेम है तो ज़्यादा देर तक मैं खेला और ज़्यादा इंगेज मुझे उसे लगा, और कहीं भी आपको ऐसा नहीं लगता कि यार ये स्टोरी लाइन कहाँ जा रही है कि क्या हो रहा है। हर एक पॉइंट पर आप उससे चिपके रहते हो और आपको अच्छा लगता है। मतलब बहुत ही बेहतरीन गेम है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन गेम है। तो अगर आपको भी पसंद है और अगर आपने कभी मेटल गियर का कोई भी गेम खेला है तो शायद आपको ये बहुत पसंद आएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन गेम है। मैं बहुत हाईली रिकमेंड करूँगा इस गेम को। अगला जो गेम है वो सबका प्यारा और मेरे पास अभी भी है, इसका डिजिटल एडिशन भी है, इसकी डिस्क भी है, वो है गॉड ऑफ वॉर। और मैं सच बता रहा हूँ, मैं वो बंदा हूँ जिसने गॉड ऑफ वॉर टू खेला था, थ्री खेला था, थ्री के बाद भी एक और आया था वो भी खेला था, और मुझे वो कोई खास अच्छे नहीं लगे थे, मैं सच्ची बता रहा हूँ। कई लोग काफ़ी ज़्यादा फ़ैन थे गॉड ऑफ वॉर के कि बहुत बेहतरीन गेम है, पर मुझे क्रेटॉस इतना अच्छा करेक्टर कभी से लगा ही नहीं है। वो मुझे काफ़ी ज़्यादा गुस्सैल और अजीब सा लगा, मतलब मैं वो मुझे ऐसा करेक्टर कभी पसंद नहीं आया। हाँ गेम अच्छा है, गेम प्ले अच्छा लगा, स्टोरी अच्छी लगी, लेकिन मुझे कैरेक्टर में कोई दिलचस्पी कभी ज़िंदगी में नहीं हुई है और मैं उससे कभी इमोशनली कनेक्ट भी नहीं कर पाता था। और मुझे ऐसा लगता था कि हाँ चल रहा है गेम, बढ़िया है, खेलो, मज़ा आ रहा है, मज़े के लिए गेम खेल रहा है। मतलब वो चीज़ नहीं होती थी कि यार गेम में आप एक तरीके से बिल्कुल घुस के वो एक मतलब एक अलग ही लाइफ देख रहे हो और जी रहे हो। वो इस गेम के साथ मुझे कभी भी फील हुआ नहीं था। मैंने वन नहीं, मैंने टू, थ्री और थ्री के बाद जो भी आया था वो मैंने खेला था, लेकिन जब मैंने ये वाला खेला ना गॉड ऑफ वॉर, जिसको हम गॉड ऑफ वॉर फोर भी बोलते हैं, तो यहाँ पर ये जो गॉड ऑफ वॉर था ये बहुत ही कमाल का लगा। हर एक चीज़ इतनी बढ़िया थी, मुझे जब मैंने इसको खेला मुझे वही सब था कि गॉड ऑफ वॉर ऐसा होगा, लेकिन जब मैंने इसको खेला ना मेरा पूरा परसेप्शन ही चेंज हो गया, क्योंकि इतनी बेहतरीन स्टोरी लाइन, इतने बेहतरीन ग्राफिक्स, और मैं पहली बार क्रेटोस के साथ मतलब वो इमोशनल टच होता है ना कि आप महसूस करते हो कि उसको बुरा लग रहा है तो आपको भी बुरा लग रहा है, तो वो पहली बार मुझे महसूस हुआ उस कैरेक्टर के साथ। और ये चीज़ मेरे लिए किसी भी गेम में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है कि मैं कैरेक्टर के साथ एक मतलब कनेक्ट कर सकूँ, उसके साथ जो वो जी रहा है, जो उसको बुरा लग रहा है वो मुझे भी बुरा लगे, जो उसको अच्छा लग रहा है वो मुझे भी अच्छा लगे। तो ये चीज़ जब आती है ना गेम में तो मैं उस गेम में बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता हूँ, और वही इस गेम के साथ हुआ। इतना बेहतरीन गेम लगा जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। मतलब हर एक चीज़ जो स्टार्टिंग होती है और जो फाइट्स है ना, इसकी फाइट्स तो मतलब जिसे बोले एकदम बहुत ही बेहतरीन है। इतनी बेहतरीन फाइट्स मैंने बहुत ही कम गेम्स में देखी है, और दिल चाहता है ये फाइट चलती रहे। जब ख़त्म होती ना तो बुरा लगता है कि फाइट क्यों ख़त्म हुई यार, मैं लड़ तो रहा था, मैं कर रहा था, मैं सौ बार मर रहा हूँ, कोई बात नहीं, फाइट ख़त्म नहीं होनी चाहिए। इतनी बेहतरीन फाइट, एक एक जो विलन था वो बहुत ही बेहतरीन था। और सबसे अच्छी फाइट तो अपनी वही लगी थी, क्या नाम था उसका, हम्म, नाम भूल गया, वो पतला पतला सा लड़का, बिल्कुल जो मर नहीं सकता था पहले, हम्म, क्या नाम था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा उसका, स्ट्रेंजर जो था, क्या नाम था उसका, मुझे नाम याद अभी नहीं आ रहा है। नाम याद हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे याद दिलाना, बिल्कुल भूल चुका हूँ मैं उसका नाम, आ, याद आ जाए मुझे। लेकिन गेम बहुत अच्छा है, आपको ज़रूर खेलना चाहिए। इसके बाद अगला गेम जो कि शायद आप उसको टॉप थ्री में रखो, टू में रखो, वन में रखो, मतलब वो मेरे ये जो टॉप थ्री वाले गेम है ना, वो कोई ना कोई हर कोई टॉप वन पर ही है भाई, सीरियसली बताऊँ तो। और वो जो मैं तीसरे नंबर पर रखा है वो है Witcher 3, और ये इतना बेहतरीन गेम है, इतना बेहतरीन गेम है, मतलब कमाल का गेम है यार। मतलब सीरियसली, मतलब इसकी मैं क्या, मैं हम्म, किसकी, मैं किसकी क्या चीज़ इसमें बताऊँ कि मैं इसमें क्या ख़ास बात बताऊँ, इसकी हर चीज़ ही ख़ास है। मतलब आप कोई भी चीज़ ले लीजिए, मैंने कभी भी विचर का कोई पार्ट नहीं खेला था, मैंने पहली बार Witcher 3 खेला था। सी डी प्रोजेक्ट रेड का मैंने पहली बार मतलब ये गेम खेला था और ये बहुत ही बेहतरीन गेम निकला। तभी से मैं सी डी प्रोजेक्ट का थोड़ा सा फ़ैन हुआ था कि भाई बहुत ही तगड़ा गेम निकाला है। मतलब ओपन वर्ल्ड इतना बेहतरीन गेम, हर एक चीज़ इतनी इंगेजिंग, हर एक चीज़ मतलब सारी चीज़ें। और आप पहली बार विचर बनते हो उसके अंदर और आप देखते हो कि यार विचर के अंदर ये ये पावर है, ओहो। ना मैंने कभी नॉवल पढ़ी विचर की, ना कुछ पढ़ा, मैंने पहली बार ये गेम ही खेला, तो मुझे ये गेम बहुत ही बेहतरीन लगा था। बहुत बेहतरीन क्या लगा है, आज भी लगा है। मैंने इसको एक बार कंप्लीट करा था और जैसे ही कंप्लीट करा था फिर मैं इसको दोबारा से खेलने बैठ गया था और फिर दोबारा से इसको कंप्लीट करा, और तब भी मुझे उतना ही मज़ा आया जितना पहली बार में आया। और मेरे पास आज भी Witcher 3 है और मैं उसको हमेशा रखूँगा, क्योंकि वो एक ऐसा गेम है जो आपकी लाइब्रेरी में हमेशा रहना चाहिए और वो इतना बेहतरीन गेम है। हाँ, ग्राफिक के हिसाब से 2015 का गेम है तो आज के हिसाब से वो इतने अच्छे नहीं लगते हैं आपको देखने में ग्राफिक्स। ऑफकोर्स आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा पुराना गेम है, लेकिन ग्राफिक को अगर छोड़ दिया जाए, साइड में हटा दिया जाए, तो बहुत ही बेहतरीन स्टोरी लाइन है। अगर आप स्टोरी लाइन की तरफ जाते हो तो आपको ज़रा सा भी दिक्कत नहीं होती है कि अरे ग्राफिक्स भी कोई चीज़ है, ग्राफिक्स आपको बहुत अच्छे लगते हैं अगर आप स्टोरी लाइन पे ध्यान दोगे, अगर आप एक पिन पॉइंट करने लगोगे, क्योंकि पुराना गेम है ना, लेकिन इतना बढ़िया गेम है कि आज भी सारे गेमों को टक्कर देता है। मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें ये लेकर आया था गेम जो कि पहले रॉकस्टार सेट करता था, लेकिन सी डी प्रोजेक्ट रेड ने अपने इस Witcher 3 से एक बेंचमार्क सेट कर रहा था सब गेम्स के लिए, जो कि आज भी अभी तक कई गेमों में आपको देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही बेहतरीन गेम है। इसके बाद आपका सबका प्यारा हमारा the last of us remastered two two मैंने अभी तक नहीं खेला है। हाँ हाँ मैंने नहीं खेला है क्योंकि मुझे उसकी स्टोरी लाइन भी पता है, सब कुछ पता है और मैं स्पॉइल नहीं करना चाहता कोई भी चीज़ कि जो मेरी यादें हैं लास्ट ऑफ अस 1 के साथ, तो वो मैं थोड़ी सी भी ख़राब नहीं करना चाहता। मैं खेलूँगा तो मुझे पता है इतना मज़ा नहीं आएगा क्योंकि मुझे एक एक स्टोरी उसकी पता है कि कब क्या हुआ उसके अंदर, तो इस वजह से बस मैं क्या बोलूँ, मतलब मुझे इतना इंटरेस्ट नहीं आया उस गेम के अंदर खेलने के लिए। शायद मैं भी इन फ्यूचर खेलूँ, लेकिन अभी कोई भी प्लान मेरा उसको खेलने का नहीं है क्योंकि मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन गेम है the last of us remastered. ये इतना बेहतरीन गेम है, जब आप पहली बार इस गेम को खेलते हो आप मतलब इत-, एक तो आपका ये परसेप्शन ही चेंज कर देता है, क्योंकि जितने भी आपने गेम खेले होते हैं ना, भू भा धूम धड़ाका, मतलब पता नहीं क्या क्या बंदूकें निकल रही हैं, आवाज़ आ रही है, सौ चीज़ें हो रही हैं, मतलब वायलेंस बहुत होता था गेम में। मतलब इसमें भी वायलेंस है, ऐसा नहीं वायलेंस नहीं है, लेकिन वायलेंस वो शोर शराबा बहुत होता था। लेकिन इस गेम ने परसेप्शन ही चेंज कर दिया, क्योंकि जब मैं इसको खेलने बैठा बहुत ही खामोशी का गेम था, बहुत ही धीरे धीरे आराम से आगे बढ़ना था, तो शुरुआत में अडेप्ट करने में थोड़ी सी परेशानी हुई, लेकिन जब अडेप्ट करा ना इस गेम को, जब खेलने बैठा और क-, आगे थोड़ा सा बढ़ा, एक डेढ़ घंटा आगे बढ़ा, तो भाई इस गेम को ही खेलता रहा मैं और इतने सुकून से खेला और इतना अच्छा लगा ये गेम, तो एक एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन थी। और ये शायद एक ऐसा गेम था जिसने लास्ट में जाके एक इमोशनल टच दिया था कि यार ये क्यों हुआ। अगर आपने नहीं खेला the last of us remastered तो मैं स्पॉइल नहीं करना चाहता, लेकिन बहुत ही बेहतरीन गेम है। आप इससे इमोशनली भी कनेक्ट होते हो, आपको थोड़ा गुस्सा भी आता है कई कई जगह, मतलब हर एक चीज़ होती है। और इसके ग्राफिक्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं उस टाइम के हिसाब से, 2013 या 14 के हिसाब से। और मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि ये गेम ज़रूर खेलें। और जिसने भी ये गेम खेला है, मैंने आज तक कभी भी इसकी मैंने बुराई नहीं सुनी है, मे भी शायद एक आध इंसान से मैंने सुनी होगी, लेकिन जिस जिसको देखा है वो यही कहता है कि मेरा जो बेंचमार्क सेट हुए ना गेम्स के, तो वो the last of us remastered की वजह से हुए, क्योंकि उसके बाद इतना बेहतरीन गेम कोई देखने को मिला ही नहीं है। तो ये गेम बिल्कुल खेलना चाहिए और ये गेम तो मैं आज भी खेलूँ ना तो मुझे उतना ही मज़ा आएगा। और अगर ये आज रिलीज़ होता ना, मतलब ये 2020 के करीब या 2019 के करीब होता, तो शायद ये गेम अभी मेरा टॉप 1 पे होता, टॉप 2 पर नहीं होता। लेकिन अब बात करते हैं टॉप 1 की, जो हमारा नंबर 1 पे गेम है, और शायद मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि वो कौन सा गेम होगा, और वो है the Red Dead Redemption 2। ये एक ऐसा गेम है कि भाई मैं क्या ही बताऊँ, इस गेम की क्या ही तारीफ़ें करूँ, क्योंकि जो गेम बहुत अच्छा होता है ना उससे मैं तारीफ़ ज़्यादा कर नहीं पाता हूँ। मैं मेन बात करता हूँ सबसे ज़्यादा कि जो इसका प्रोटैगनिस्ट है उससे आप ऐसे कनेक्ट होते हो, शायद ही मैं किसी प्रोटैगनिस्ट से कनेक्ट होता जो हमारा आर्थर मॉर्गन था।
मतलब इतना बेहतरीन, आप उसके अंदर पूरे घुस जाते हो, बिल्कुल उसकी लाइफ को जीते हो उसके साथ। जो मतलब एक तो आर डी आर टू में पॉलिटिक्स बहुत है, जो उनका ग्रुप है पूरा का पूरा ग्रुप नहीं, उसको क्या बोला जाता है, आ, क्या कहते हैं उसको, जो गुंडों का वो होता है ग्रुप, उसको क्या कहते हैं, उनका जो ग्रुप होता है ना, तो वो वहाँ पे जो पॉलिटिक्स होती है और जो सब चीज़ें होती हैं, उनका जो लीडर है वो थोड़ा सा दिमाग उसका काम चलना बंद हो जाता है और वो फालतू आया है वह उसके पास हमेशा प्लान रहता है। तो वो सारी चीज़ें ना आपको मतलब आप महसूस करते हो साथ में। और जब कोई मारा जाता है, वो कौन मारी गई थी मुझे नाम याद नहीं आ रहा है उसका, मैं स्पॉइलर नहीं देना चाहता वैसे भी, और अच्छा वो नाम याद नहीं आ रहा वरना फालतू में आपको स्पॉइलर मिल जाता। तो उसका भी दर्द आपको महसूस होता है और हर एक चीज़ का जो जो आर्थर मॉर्गन के साथ होता है, हर एक चीज़ से आप ऐसे कनेक्ट करते हो जैसे आपके खुद के साथ हो रहा है। और सीरियसली उसने मेरे मतलब मुझे ऐसा लगता है कि उसने मेरी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें चेंज करी हैं। जो आपका आर डी आर टू था वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन गेम है और वो एक ऐसा गेम है, शायद मैं आपसे बोलूँगा कि आपको बिल्कुल मतलब शायद आप बाकी गेम्स मत खेलो, लेकिन ये आर डी आर टू ज़रूर खेलो क्योंकि इतना कमाल का गेम है। शायद मैंने ऐसा गेम आज तक अपनी लाइफ टाइम में नहीं खेला और ना शायद मैं खेलूँगा, क्योंकि ऐसा गेम मुझे नहीं लगता कि बार बार बनेगा। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे गेम सिर्फ और सिर्फ एक ही बार बनते हैं, दोबारा ऐसे गेम्स कभी बनते ही नहीं हैं। तो मुझे फ़िलहाल ऐसा लगता है कि ये गेम आपको ज़रूर खेलना चाहिए और ये इतना बेहतरीन गेम है। और जो इसकी एंडिंग्स है ना, अगर आपको अच्छी एंडिंग मिलेगी ना तो आपको बहुत बुरा लगेगा, लेकिन अगर आपको बुरी एंडिंग मिलेगी ना आपको कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ता। तो मैं आपसे ज़रूर बोलूँगा कि गेम खेलें और ये बहुत ही बेहतरीन गेम है, मतलब एक तरीके से आपको प्यार हो जाएगा आर्थर मॉर्गन से। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस video में इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी जिसमें मैंने आपको बताया कि ये मेरे फेवरेट गेम्स हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आपको भी ये गेम खेलने हैं तो इन सब के गेम के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप नीचे से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे से आप इस गेम को ख़रीद सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही मज़ेदार वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको अगली video में, तब तक के लिए spread peace love and happiness.